करकडाती सर्दी पढ़ रही थी अभी शाम के लगभग 6 बजे थे विपुल अपने दोस्तों के साथ सिनेवा हॉल से बाहर निकला क्या हुआ विपुल रुक्यों गए अरे यार जूतों में मिट्टी लग गई है आँ जरा वो सामने पॉलिश वाला बैठा है उससे जूते पॉलिश करवा लेता हूँ पेनो, सर्वियों में खाने पीने की गर्म-गर्म चीजों का आनंध ही कुछ और है। जा, ज़रा ठेले वाले से दो गर्म-गर्म भुट्टे लेकर आजा। ये जूते पालिश हो गए हैं। तुम लोग जितना मर्जी कमा लो, रहोगे भिखारी ही, खंड लगती रहेगी, पर अपने लिए एक स्वेटर नहीं खरीदोगे। यही फटी चादर लपेटे फुटपात पर ही पड़े रहते हो, लाओ जूते दो, ये लो पांच रुपए। पांच रुपए, पर इन जूते पॉलिश के तो बीस रुपए हुए, आपने डबल पॉलिश लगाने को बोला था। दिमाग खराब है क्या, है, बीस रुपए, दो रुपली की तेरी पॉलिश के डिब्बी नहीं है, और बीस रुपए मांग रहा है, ये पांच रुपए रखने है, या ये भी वापस जेब में डाल लूँ। बीचारा बुढ़ा मोची क्या कहता, चुपचा पांच रुपए रख लेता है, क्यूंकि उसे अपने परिवार का गुजारा करना था, और उसके लिए उस पांच रुपए की बहुत बड़ी कीमत थी, विपुल अपने दोस्त के साथ गाड़ी में बैठ कर चला जाता है, वो एक अमीर लड़का था, उसके दिल में किसी गरीब के लिए दया नहीं थी, उस बुढ़े मोची का नाम रामिश्वर था, वो अपने घर पहुचता है, क्या बात है, मालती किशन अभी तक घर नहीं आया, बस आते से अपने पोते का जब तक मुह न देख लो, तुमें क्या करू मालती, बेटे बहु के गुजर जाने के बाद, किशन हम दादा दादी की जिम्मेदारी है, पर हम उसके लिए कुछ नहीं कर पा रहे, दद्दा, फिर आपने अपना मन खराब कर लिया, जाओ, मैंने आपसे बात ही नहीं करनी, किशन, अरे तु नाराज क्यों होत है, अच्छा ले, मैं मन नहीं खराब कर रहा, आजा, दोनों साथ में रोटी खाते हैं, दद्दा, अब तो मैं बारवी पास कर चुका हूँ, अब तो मैं भी कुछ वक्त में नौकरी करना शुरू कर दूँगा, फिर हमें कोई चिंता नहीं रहेगी, बस तू पढ़ लिख जाए, और तु जीवन में कुछ बन जाए, हमारी तो यही इच्छा है बेटे, दद्दा, मैंने वो OBC का फॉर्म जमा किया था न, उसके आधार पर मुझे एक कॉलेज में दाखिला मिल गया है, यह तो बहुत अच्छी बात है बेटा, मैं तिरे लिए बहुत खुश हूँ अगले दिन किशन कॉलेज पहुँचता है, उसका OBC के तहट अच्छे कॉलेज में लाम आ जाता है, विपुल भी उसी कॉलेज में पढ़ता था यार विपुल, आज ठंड कुछ ज्यादा नहीं हो गई है, तेरा ओवरकोट तो बहुत बढ़िया लग रहा है बढ़िया कैसे नहीं होगा, डैडी विदेश से लाएं, यहां के हिसाब से पूरे पचास हजार का ओवरकोट है ओए, अंधा है क्या, हैं, दिखाई नहीं देता, सारी कॉफी मेरे कोट पर गिरा दी, तू नहीं बचेगा जी, मेरी गलती नहीं है, वो कुछ बच्चे अचानक से बास्केट बॉल लेकर भाग रहे थे, वो टकरा है तो आप पर गिर गई देहाती गवार लड़के, तुझे पहले तो इस कॉलेज में नहीं देखा, अरे विपुल, ये कुछ गरीब बच्चों को जो हमारे स्कुल में हर साल दाखिला मिल जाता न, ये उनी में से एक है अच्छा, गरीब वर्ग के लोग, जिन पर कॉलेज दया करके अड्मिशन दे देता है, शायद इसने कभी ओवरकोट तो क्या, एक धंका स्वेटर भी नहीं पैना होगा स्वेटर में एर कंडिशनर भी लगा रखा है, इसके स्वेटर में ये छेद देख, ये इसलिए बने है स्वेटर में छेद वाला डिजाइन तो पहली बार देखा है, चल यार रोईट, कैंटीन से टमाटर सूप पीने चलते हैं, गरम गरम टमाटर सूप का अलगी मज़ा है, ठंड के दिनों में, चल किशन क्लास में आ जाता है, वो विपल की बातों पर ध्यान नहीं देता एक दिन किशन कॉलेट से घर की ओर जा रहा था, तभी उसने देखा विपल किसी लड़के की पिटाई कर रहा है मैं तो बस उसे जगहा दे रहा था, मैंने जान बूच कर आपकी गाड़ी के आगे ठेला नहीं किया देख तो गलती करता है, उपर से जुबान लडाता है, गरीब कहीं का, बात तो तुझसे हो नहीं रही, ठंड में ठिठुर रहा है और मेरे सामने खड़ा होगा पहले मेरे सामने खड़े होने की आउकाद तो बना ले विपल इसे छोड़ दो, इसकी तरफ से मैं तुमसे माफी मांगता हूँ, बेचारा मजदूर है, इसे चोट लग जाएगी ले, आगया एक और गरीब, दूसरे गरीब की हमायत के लिए, चल रो हित, किसी कॉफी शॉप में चलते हैं, महां गर्मा गरम कॉफी पेंगे, सारा मूड खराब कर दिया मेरा अमरूद का ठेला गिरा गया, किसी से उधार पर अमरूद खरीद के लाया था, कैसे भरपाई करूँगा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, ये तो सारे अमरूद खराब हो गया, आज एक रुपए के भी कमाई नहीं हुई, मैं क्या करूँगा किशन अपना स्वेटर थेले वाले को पहना देता है, किशन गरीबी का दुग जानता था, इसलिए उसे इस बात का एहसास था, वो उस ठेले वाले की मदद करना तो चाता था, पर उसके पास खुद ही पैसे नहीं थे, विपुल को जरा सा भी दुख नहीं था कि भरी सर्दी के दिनों में एक गरीब बिचारा पुरानी फटी कमीज पहन कर अपने घर से कमाने के लिए निकला है, परिवार को पालने के उसके पास अमरूत के ठेले का ही सहरा था, जिससे वो कमाई करके दो वक्त की रोटी जुटा पाता, पर उसने उसका सारा नुकसान कर दिया था, किशन घर पहुँचता है, तभी रामिश्वर भी आजाता है, किशन तुम्हारा स्वेटर कहां गया, सुभा तो तुम पहन कर गये थे, दद्दा वो किसी ठेले वाले को बहुत ठंड लग रही थी, वो ठंड से काप रहा था, तो मैंने उसे दे दिया, किशन बेटा, तेरे पास तो एक ही स्वेटर था बेटे, कोई बात नहीं, ये ले तू ये स्वेटर पहन ले ले, आज जब काम पर गया था, तो व ये स्वेटर तुम पहन लो, रे मेरे पास तो वो काली जैकेट है, जो पिछले साल मिली थी, मैं तो वही पहन लूँगा, वो भड़ी गरम है, तू ये पहन ले बेटा, रामिश्वर को स्वेटर और कंबल मिलना इत्तिफाक नहीं था, बहुत लोग होते हैं, जो मदद के अगे रहते हैं, और ये अच्छी कोशिश है, कि किसी को ठंड में कंबल और स्वेटर बाटना बहुत ही पुर्णे की बात है, किशन ने गरीब थेले वाले को स्वेटर दिया, और बदले में भगवान ने सेट के रूप में पहुँचकर, रामिश्वर को एक नया स्वेटर अगले दिन जब किशन कॉलेज पहुचता है, डॉक्टर ने बताया है, विपुल को ठंड लग गई है, और जिसकी वज़ा से उसकी तबियत जादा बिकड़ गई है, और अगले दस दिन बाद फाइनल एकजाम शुरू हो रहे हैं, कितनी भैंकर ठंड पढ़ रही है, क्या रोहित के साथ विपुल की घर जाता है, विपुल की हालत बहुत खराब थी, वो उट भी नहीं बा रहा था, उसे बुरी वाली ठंड लगी हुई थी, खासी, जुखाम, बुखार, सिर में दर्द और आँखे लाल हो रही थी रोहित, किशन, तुम दोनों… किशन ने कहा कि वो तुम से मिलना चाहता है, इसलिए मैं इसे लेकर आया हूँ, विपुल तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए तुलसी अद्रक वाली चाय बना लाता हूँ, और हर एक घंटे में तुम्हें भाब भी लेनी होगी, ताकि ठंड तुम्हारे शरीर से बाहर करा सके, यह अद्रक और तुलसी वाली चाह पीकर तो, शरीर को बहुत आराम मिला है किशन, तुम मेरे लिए इतना कर रहे हो, और मैंने, मैंने तुम्हारा बहुत अपमान किया है, तुम्हारा फिर भी तुम मेरे लिए आये हो, बस बस, ज्यादा मत बोलो, और सोने की कोश करो, तब तक मैं तुम्हारे लिए गर्म-गर्म खिचडी तयार करता हूँ, किशन का इतना प्रेम भरा बरताव देख कर विपुल सच में बहुत शर्मिंदा था, जिस किशन का वो अपमान कर रहा था, आज वही किशन, उसकी पूरे दिल से सेवा कर रहा था, अगले दिन विपुल की तबियत में बहुत सुधार आ जाता है, उसके मम्मी डैडी भी उससे मिलने आते हैं, मम्मी ये किशन है, आज इसी के वजह से मेरी तबियत में बहुत सुधार आया है, वरना मुझे तो कुछ पता ही नहीं था कि ठंड लगने पर क्या करना चाहिए, मैं तो वह ही स्वेटर और जैकेट पहन कर ठंड को रोकने की कोशिश कर रहा था, पर इसने मुझे तुलसी अद्रक की चाहे और गरम-गरम खाना खिला कर मेरी तबियत में सुधार ला दिया, ये बहुत अच्छा है मम्मी किशन से मिलकर विपुल के ममी पापा भी बहुत खुश होते हैं, कुछ दिनों बाद विपुल की तबियत में बहुत सुधार आ जाता है और वो परिक्षा की तयारी भी कर लेता है, एक दिन किशन विपुल को अपने दादा दादी से मिलवाने घर ले कर जाता है, किशन के अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कॉमेंट्स करें इस वीडियो पर और हाँ, शेयर करना भी न भूलें और भी मज़िदार वीडियो देखने के लिए नेचे दिये गए बेल आइकॉन को दबाएं देखते रहिए ये बेस्ट बडीज